अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम Syed Aun है, आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। होप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग आपकी अच्छी चल रही होगी। आज की इस वीडियो में एक बड़ी ज़बरदस्त trading strategy है फेक आउट्स की, वो मैंने आपको सिखानी है थोड़ी देर में स्क्रीन शेयर करके बिगिनर लेवल पे। आ, <clears throat> आपको पता है मेरे यूट्यूब चैनल पे ट्रेडिंग कोर्स के नाम से एक प्लेलिस्ट पड़ी है कि जहाँ पे आ, ये तमाम कॉन्सेप्ट्स और टर्मिनोलॉजीज़ जो मैं मार्केट की अपडेट देते हुए डिफरेंट वीडियोस में आपके साथ डिस्कस करता हूँ, because obviously अगर किसी मार्केट की मैंने अपडेट देनी है तो उसके लिए मुझे ट्रेडिंग की टर्मिनोलॉजीज़ का इस्तेमाल करना पड़ता है। नया नए नए बंदे को हो सकता है थोड़ी सी मुश्किल हो, लेकिन यहाँ पे हम कुछ नहीं कर सकते। जैसे मुझे सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर बात करनी है, मुख्तलिफ कैंडल स्टिक पैटर्न्स के ऊपर बात करनी है। सो मैंने क्या किया है कि अपने यूट्यूब चैनल पर ट्रेडिंग कोर्स के नाम से एक प्लेलिस्ट रखी हुई है कि जिसमें अभी तक तकरीबन सिक्सटी सेवन वीडियोज़ हैं कि जिन वीडियोज़ में बेसिकली हफ्ते में एक दो दिन मैं क्या करता हूँ कि टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स के ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ स्क्रीन शेयर करके, ताकि मैं आसान लफ्ज़ों में आपको ट्रेडिंग मार्केट्स के टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स को बिगनर लेवल पे इसलिए समझा पाऊँ सो that अगर इन वीडियोस को देख के अपनी शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग आप कर रहे हैं तो चूंकि आपने ट्रेडिंग कोर्स की प्लेलिस्ट में टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स को बिगनर लेवल पे समझा होगा तो फिर आपको उस मार्केट अपडेट की जो मैं आपको दूंगा डिफरेंट मार्केट्स के प्राइस चार्ट्स पर ले जाके उसकी आपको बेहतर समझ भी आएगी। तो आज की ये वीडियो डेडिकेटेड है फेक आउट्स के ऊपर, bullish bearish inside bar fake outs. ठीक है, Inside bar बहुत दफ़ा आपने मुझे देखा है इस कैंडल स्टिक पैटर्न्स को डिफरेंट मार्केट्स की अपडेट्स देते हुए अपॉर्चुनिटीज़ को इसी कैंडल स्टिक पैटर्न को यूज़ करके हाईलाइट करते हुए Inside bar पैटर्न को। तो Inside bar पैटर्न की ही एक ये वेरिएशन है bullish bearish inside bar fake out, जो अब स्क्रीन शेयर करके मैं आपको सबसे पहले इसकी फॉर्मेशन और उसके बाद किसी मार्केट के लाइव प्राइस चार्ट पर ले जाके इसका यूज़ केस यूटिलिटी भी आज के वीडियो में आपको समझाऊंगा। एंड पे आज का कंटेंट यूजफुल लॉजिकल वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। जोर मैं पूरा मारता हूँ कि ये तमाम मुश्किल कॉन्सेप्ट को आसान उर्दू हिंदी ज़बान में मैं आपको समझा पाऊँ। आगे फिर ऑब्वियसली आपकी मेहनत, आपकी प्रैक्टिस है कि किस हद तक आप इस नॉलेज को आप you know use कर पाते हैं। चलें let's start the action. चलें जी, सबसे पहले यहाँ मैंने ड्राइंग पैड ओपन किया है कि जहाँ पे सबसे पहले तो हम Inside bar पैटर्न की बात करेंगे, because ये बुलिश बेरिश फेक आउट को समझाने के लिए Inside bar पैटर्न को रिकैप करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब Inside bar पैटर्न एक टू कैंडल फॉर्मेशन है कि जिसमें पहली कैंडल के हाई और लो के अंदर दूसरी कैंडल होती है। बेसिकली ये टू कैंडल फॉर्मेशन या ये पैटर्न एक इनडिसीजन पैटर्न है जो मार्केट में एक इनडिसीजन या स्टॉल को शो करता है। इसकी मैं आपको मजीद लॉजिक के साथ समझाता हूँ, परेशान नहीं होना, आपको समझ आ जाएगी। स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट्स में देखिए कैंडल स्टिक पैटर्न्स जो है ना वो दो फैमिलीज में डिवाइडेड है। जितने भी कैंडल स्टिक सेटअप्स या पैटर्न्स हैं, एक है कंटिन्यूएशन पैटर्न, एक है रिवर्सल पैटर्न। कंटिन्यूएशन पैटर्न का मतलब है अगर आपके पास उठती हुई कीमतें हैं तो उठती हुई कीमतें कीमतों में कुछ ऐसे पैटर्न्स हैं कि जो कि अगर आएँ तो जो भी डोमिनेंट ट्रेंड या फिर मोमेंटम है उसकी कंटिन्यूएशन के तौर पे उन पैटर्न्स को ट्रेड किया जाता है। अब ये थोड़ा मजीद आसान करता हूँ आपके लिए। Let's suppose bullish trend है हमारे पास। अब इस ये बुलिश ट्रेंड स्ट्रेट लाइन में तो मार्केट ऊपर नहीं जा रही ना, market is market ebbs and flow, ठीक है, मार्केट एब एंड फ्लो, यानी ऊपर मार्केट जाएगी, रिट्रेस करेगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर रिट्रेस करेगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर रिट्रेस करेगी, फिर ऊपर जाएगी। अब यहां पे इस बुलिश ट्रेंड में ट्रेड करने के लिए या ऑनबोर्ड होने के लिए दो तरीके हैं। या तो हायर कीमतों से कीमतों के मजीद ऊपर जाने के क्लू देने वाले कैंडलस्टिक पैटर्न सेटअप्स को ट्रेड करूं ट्रेंड और मोमेंटम की डायरेक्शन में। यह है कंटिन्यूएशन पैटर्न कि गिवन ट्रेंड और मोमेंटम की कंटिन्यूएशन का क्लू हमें देने वाले कैंडलस्टिक पैटर्न्स हैं, कैंडल्स की मुख्तलिफ शक्लें हैं कि जिन शक्लों में से Inside bar पैटर्न भी एक ही है। अगर Inside bar पैटर्न मुझे यहां पे मिल जाता है, ठीक है, इस बुलिश ट्रेंड में, तो बेसिकली इस Inside bar पैटर्न के बुलिश ब्रेकआउट को इस डोमिनेंट ट्रेंड और मोमेंटम की कंटिन्यूएशन पे मैं ट्रेड करूंगा बाय स्टॉप के साथ यहां पे, ठीक है। दूसरे होते हैं रिवर्सल पैटर्न्स। रिवर्सल पैटर्न जो है वो रिवर्स्ड मोमेंटम के ऊपर लिए जाते हैं डोमिनेंट ट्रेंड की डायरेक्शन में। यानी लेट्स सपोज यहीं से मार्केट अगर रिवर्स होती है और ऑल द वे नीचे सपोर्ट लेवल पे आती है, तो अब इस सपोर्ट लेवल पे हमें रिवर्सल सेटअप चाहिए, यानी वो सेटअप जो कि इस शॉर्ट टर्म बेरिश मोमेंटम, क्योंकि ऑब्वियसली बुलिश ट्रेंड का जो रिवर्सल है वो तो बेरिश होगा ना, हमें रिवर्सल पैटर्न चाहिए जो इस शॉर्ट जो इस बुलिश ट्रेंड में बने हुए शॉर्ट टर्म बेरिश मोमेंटम के रिवर्सल का क्लू दे और डोमिनेंट ट्रेंड की कंटिन्यूएशन का क्लू दे यहां से। तो वो होते हैं bullish pin bar, bullish tailed bar, इस तरह के। बात समझ रहे हैं? अच्छा, अब Inside bar जो है ये स्ट्रॉन्ग ट्रेंडिंग मार्केट्स में ट्रेंड की डायरेक्शन में एज अ कंटिन्यूएशन सिग्नल इसको ट्रीट किया जाता है। यानी लेट्स सपोज एक नया ड्राइंग पैड मैं यहाँ पे लूंगा और आपके पास अगर ये एक बड़ा सुपर किस्म का बुलिश ट्रेंड है और इस बुलिश ट्रेंड में ऑलरेडी कीमतें higher you know higher levels पे ट्रेड हो रही हैं और यहाँ पे आपके पास एक Inside bar पैटर्न बन जाता है आपके पास, ठीक है। अब गौर से सुननी है, असल बात अब आ रही है ये जो बुलिश बेरिश फेकआउट्स की, ठीक है। ये आपके पास एक Inside bar पैटर्न बनता है। अब आइडियली आपको पता है कि इस Inside bar पैटर्न को आपने ट्रेंड की डायरेक्शन में ट्रेड करना है, यानी इस Inside bar पैटर्न के बुलिश ब्रेकआउट को बाय स्टॉप के साथ ट्रेंड और मोमेंटम जो कि बुलिश है उसकी डायरेक्शन में ऊपर ट्रेड करना है, यहां पे ऑर्डर लगा होगा आपका, ठीक है। लेकिन आपकी तैयारी तो इसको ऊपर ट्रेड करने की है, आपकी तैयारी तो बाय स्टॉप के साथ इसके बुलिश ब्रेकआउट को ट्रेड करने की है, लेकिन जरूरी तो नहीं है इसका बुलिश ब्रेकआउट हो। ड्यूरिंग द सेशन हो सकता है मार्केट इसको नीचे ब्रेक कर दे, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है कि वो Inside bar पैटर्न के ब्रेकआउट्स, अब गौर से सुने, वो Inside bar पैटर्न के ब्रेकआउट्स जो कि डोमिनेंट ट्रेंड और मोमेंटम के खिलाफ हों, अगेंस्ट हों, नॉर्मली क्या होता है क्लोजिंग के वक्त वो ब्रेकआउट्स फॉल्स ब्रेक्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। यानी अगर डेली प्राइस चार्ट पे आप काम कर रहे हैं तो डेली प्राइस चार्ट पे एक दफा मार्केट ड्यूरिंग द सेशन इस Inside bar पैटर्न के लो को ब्रेक करके नीचे यहां पे ट्रेड होके बेखबर ट्रेडर्स को दिखा देगी कि मार्केट ने Inside bar पैटर्न को नीचे ब्रेक कर दिया है। ठीक है, क्योंकि हर बंदे को तो ये, हर बंदा तो इस कॉन्टेक्स्ट में डोमिनेंट ट्रेंड्स को नहीं देख रहा होता जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं। बात समझ रहे हैं? बहुत से लोग हैं जो शॉर्टर टाइम फ्रेम्स पे भी ट्रेड कर रहे हैं। तो नॉर्मली क्या होता है, ड्यूरिंग द सेशन मार्केट ने इसके लो को ब्रेक किया और क्लोजिंग के वक्त वापस मार्केट रिकनेक्ट होके इस Inside bar पैटर्न के हायर लो के अंदर आके क्लोज हो गई, इसकी रेंज में क्लोज हो गई और क्लोज होने के बाद एक बुलिश पिन बार बना दी। अब इंट्राडे के अंदर जिन लोगों ने इस ब्रेक डाउन को ट्रेड किया था उनके स्टॉप हिट हो गए। बात समझ रहे हैं? और जो लोग क्लोजिंग का वेट कर रहे थे उनको पता लग गया कि इस Inside bar पैटर्न का जो ब्रेक डाउन था, जो निचला ब्रेक था, जो कि डोमिनेंट बुलिश ट्रेंड और बुलिश मोमेंटम के खिलाफ था, वो फॉल्स ब्रेक था, वो धोखेबाजी वाली मूव थी, वो डिसेप्टिव मूव थी। ये है आपके पास बुलिश फेक आउट, ठीक है, bullish fake out. Excuse my writing, मैं माउस से कर रहा हूं, bullish fake out. Vice versa bearish fake out. लेकिन अब ऑब्वियसली बेरिश फेक आउट के ऊपर अभी मैं बात करूंगा तो ये 20 मिनट की वीडियो बन जाएगी। यहाँ पे मैंने बिगिनर लेवल पे आपको बस एक आइडिया देना। और नॉर्मली एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, ये वीडियो मैं इसलिए भी ऑन रिकॉर्ड लेके आ रहा हूँ बिकॉज मेरी वेबसाइट आप देखें, यहाँ पे मैंने ब्लॉग्स लिखना स्टार्ट किए हैं कि जहाँ पे मैं एक तो वीडियो फॉर्मेट के अंदर डिफरेंट मार्केट्स की अपडेट्स आपके लिए लेके आता हूँ ना, दूसरा मैंने अपनी वेबसाइट के ऊपर भी daily basis Monday to Friday different markets की अपडेट सिग्नल्स आपके लिए टेक्स्ट फॉर्मेट के अंदर लेके आ रहा हूँ। तो यहाँ पे अब जैसे कमेंट्स के अंदर ये मैंने लिखा है price formed a bullish pin bar inside, तो जो जो वीडियोस मैंने जिस भी टर्मिनोलॉजी पे रिकॉर्ड करवाई हैं उनको मैं यहाँ पे टैग कर देता हूँ। तो ये बुलिश बेरिश फेक आउट मैंने नोट किया था ट्रेडिंग कोर्स में, इसके ऊपर बिगिनर लेवल पे कोई वीडियो मैंने रिकॉर्ड नहीं करवाई हुई और मैंने यहाँ पे वो, वो तो मैंने कहा ये मैं अभी आपके साथ, और ये बड़ी पावरफुल स्ट्रैटेजी है। अभी आए प्राइस चार्ट के ऊपर मैं दिखाता हूँ, ये देखें अब गोल्ड मार्केट का थोड़ी सी बात आपने समझनी है, मैंने आपको बताई ना, अभी भी ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी, हालांकि मैं जरा बुलिश साइड की बात कर रहा हूँ, बेरिश के ऊपर आया ही नहीं हूँ, बेरिश पे आऊंगा तो ये तो आधा घंटा निकल जाएगा। बहरहाल एनीवेज बात आपको समझ आ जाएगी। अब देखिए गोल्ड मार्केट के अंदर ये मार्केट का बेरिश ट्रेंड है, आपको नजर आ रहा है यहाँ गोल्ड मार्केट का, ये अभी का नहीं है, ये 2022 की बात कर रहा हूँ। ये पैटर्न मुझे बड़ा जबरदस्त एक मिला था काफी अरसा पहले गोल्ड मार्केट के अंदर, बाकायदा इसको मुझे याद है हमने ट्रेड भी किया था मेरी कम्युनिटी ने, तो मैंने कहा चलें ये हाईलाइट करता हूँ, ये बड़ी अच्छी एग्जाम्पल मुझे इसकी मिली है। ये देखिए ये बेरिश ट्रेंड आपको नजर आ रहा है गोल्ड मार्केट का, हर हाई पिछले हाई से नीचे और हर लो पिछले लो से नीचे। ये देखिए बड़ा सुपर किस्म का बेरिश ट्रेंड यहाँ पे गोल्ड मार्केट का आपको नजर आ रहा है। अच्छा ये देख रहे हैं यहाँ पे ये अब हुआ बेसिकली क्या, इस बेरिश ट्रेंड ये वाला जो एरिया है ये most recent lower high swing resistance area, market ने इस लेवल को यहां पे अपसाइड पे ब्रेक करके एक ऐसा यहां पे हाई बना दिया जो पिछले हाई से ऊपर नहीं, नीचे नहीं बल्कि ऊपर है। आप देखें कि इतने अरसे से तकरीबन 6 7 8 महीने से हर हाई पिछले हाई से नीचे बन रहा है, ऐसा ही है, बेरिश ट्रेंड है। पहली दफा 7-8 महीने में क्या हुआ कि एक ऐसा यहां पे हाई बन गया जो पिछले हाई से नीचे नहीं बल्कि ऊपर निकल गया।
ऐसा हाई जो पिछले हाई से नीचे नहीं बल्कि ऊपर बन गया, उस हाई को बनाने के बाद मार्केट ने पुल बैक दिया। कहां तक पुल बैक दिया? पहले वाले बेरिश ट्रेंड के एक स्विंग रेजिस्टेंस एरिया, पुराना रेजिस्टेंस एरिया जो अपने ब्रेक आउट के बाद एक सपोर्ट बन गया, उस सपोर्ट तक मार्केट ने पुल बैक दे दिया। ठीक हो गया। और पुल बैक देने के बाद मार्केट ने यहां पे क्या किया? ओ हो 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 हो, ये देखो मार्केट ने यहां पे एक बुलिश फेक आउट बना दिया। ये देखो, ये Inside bar, ये वाली कैंडल नोट करो जिस कैंडल पे मेरे माउस का कर्सर है, 21 नवंबर 2022, ये कैंडल 22 नवंबर 2022 Inside bar, ये कैंडल 23 नवंबर 2022। एक दफा मार्केट ने इस Inside bar पैटर्न को नीचे ब्रेक किया, हां, और लोगों को लगा कि ओहो हो सपोर्ट ब्रेक हो गई, सपोर्ट ब्रेक हो गई, सपोर्ट, लेकिन क्लोजिंग के वक्त वापस मार्केट अपसाइड पे इसकी रेंज में क्लोज होकर ये बुलिश पिन बार बन गई। तो ये बुलिश फेक आउट था, inside bar fake, bullish inside bar fake out. और उसके बाद आप एक चीज देखें कि राइट मार्केट कंडीशन में इस पैटर्न के आने के बाद, ओ माय गुडनेस, ये गोल्ड का प्राइस चार्ट है, ये देखें ये पैटर्न ट्रिगर हुआ, ये ये मैंने एक एग्जांपल दिखाई है आपको, अब समझे थोड़ी सी इस बात को आपने समझना है। ये देखिए, ये मेरा डिस्कॉर्ड ग्रुप मेरा देख रहे हैं आप, ठीक है, मेरी मेरी प्रीमियम ट्रेडिंग कम्युनिटी आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे ये ट्रेडिंग कोर्स पड़ा हुआ है, ठीक है, इसमें तकरीबन अभी 108 क्लासेस हैं और अपलोड हो रही हैं। बिगिनर से एडवांस लेवल पे मैंने आपको अपनी डायरेक्ट मेंटोरशिप के अंदर सारी ये बातें समझाई हैं डिटेल में, ठीक है। ये देखिए हमारे लाइव स्ट्रीम्स होते हैं रोजाना, डेली बेसिस के ऊपर लाइव स्ट्रीम्स होते हैं, आधे आधे एक एक घंटे का लाइव स्ट्रीम होता है। लेकिन मजबूरी समझें, ये यहाँ पे यूट्यूब के चैनल पे मैं ज़्यादा से ज़्यादा 11-12 मिनट 10 मिनट आपसे बात कर सकता हूँ बिगिनर लेवल पे। तो मजीद अगर प्रोफेशनल, पहली बात तो ये है कि ये ट्रेडिंग कोर्स की प्लेलिस्ट कंप्लीट कर लो, 67 वीडियोस हैं डेली बेसिस पे, बेशक एक देख लो। अगर मेरी बातें आपको डिफरेंट टेक्निकल बातें जो मैंने आसान करके आपको समझाई हैं, अगर मेरी बातें समझ में आती हैं तो फिर आपको पता है कि आप हमारी वेबसाइट पे जाएँ Syed Aun डॉट कॉम, यहाँ पे ट्रेडिंग कोर्स एंड सिग्नल्स पे की टैब पे आपने क्लिक करना है और इस पेज पे सारा हमारा complete premium group joining process दिया हुआ है, एडमिशन फॉर्म भी दिया हुआ है, इस्तेमाल करके इसको हमारे फेसबुक ग्रुप और डिस्कॉर्ड ग्रुप में एज अ मेंबर एनरोल करके आप एक वाइब्रेंट ट्रेडिंग कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते हो, ठीक है। तो ये फिर जब आपने वो ट्रेडिंग कोर्स की प्लेलिस्ट में वीडियोस देख के आपको लग रहा है नहीं यार अब ये बातें मुझे समझ आ रही है, मैंने एडवांस लेवल पे काम को सीखना है, उसके बाद आप फिर ग्रुप ज्वाइनिंग की तरफ भी आ सकते हैं। चलें जी, आई होप आपको ये bullish bearish fake out pattern का बेसिक बिगिनर लेवल पे आइडिया हो गया। मजीद ऑब्वियसली जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ट्रेडिंग कोर्स की प्लेलिस्ट में पड़ी वीडियोस को कंप्लीट करने के बाद ही you would be able to assess and you know tell yourself कि आपको एडवांस लेवल के ऊपर हमारी प्रीमियम कम्युनिटी को ज्वाइन करके यू नो मेरी डायरेक्ट मेंटोरशिप में प्रोफेशनल ट्रेडिंग कोर्स करना चाहिए या नहीं। ख्याल रखें अपना, शुक्रगुजार हूँ आपने वक्त निकाला वीडियो देखने के लिए। मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।